हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में Telegram, Twitter, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आंखें बंद करके उठा लो इस बाज़ार के अनमोल हीरे को। एक डेट फ्री स्टॉक है। आप लोग लगातार मुझे नीचे कमेंट करके बोलते रहते हो सर प्लीज़ आप पेनी स्टॉक को तो कवर किया करो, साथ में हमें mid cap, small cap, large cap stocks भी बताया करो जो हमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बना के दे सकती है। तो दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, ऑलरेडी मैंने बहुत सारे आपको अच्छे स्टॉक्स रिकमेंड कर रखे हैं जो हमें अच्छी रिटर्न अभी तक दे रहे हैं, लेकिन आज मैं बात करूँगा एक ऐसे लार्ज कैप स्टॉक के बारे में जो पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है इस प्राइस में। ठीक है, स्टॉक का चार्ट पैटर्न गजब का है, शेयर होल्डिंग पैटर्न गजब की है, कंपनी के प्रॉफिट आप देख सकते हो लास्ट अभी अभी इसके क्यू फोर नतीजे आए, काफ़ी बेहतरीन नतीजे हैं। और साथ में रोज़ाना सी एन सी ऑर्डर में लोग घर लेके जा रहे हैं करोड़ों का माल। ठीक है, एफ आई आई और डी आई आई का होल्डिंग भर भर के स्टॉक में लगी हुई है, राइट। एंड बात करता हूँ पर्सनली तो दोस्तों मेरे जो स्टॉक में टारगेट है काफ़ी अच्छे निकल के आते हैं, लेकिन आ, बात करूँगा एक अच्छे खासे रिसर्च रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, आई सी आई सी सिक्योरिटी के अकॉर्डिंग इसके जो टारगेट सोलह सौ रुपये के आसपास है। नाम आपने गैस कर लिया होगा, एक आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी है। तो देख लेते हैं भाई किस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, कंपनी के फाइनेंशियल कैसे है और हमें कहाँ एंट्री करना चाहिए, कहाँ स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, कहाँ हमारे टारगेट हो सकते हैं, देख लेते हैं चार्ट के माध्यम से। अगर आपको कुछ पसंद आएगा तो मेक श्योर लाइक करना और हो सके तो इसको शेयर करना वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ और अपने रिलेटिव्स के साथ, ठीक है। और कमेंट करके बताओ वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों आप देख सकते हो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम Infosys limited, right. N S C B S E दोनों में कामकाज होता है। अभी जो प्राइस चला तेरह सौ पचास रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा, ठीक है। पाँच लाख करोड़ से भी ऊपर का मार्केट कैप है, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ भाई ये हीरा है, तो डेफिनेटली आपको इस हीरे में पैसा लगाना चाहिए। डिविडेंड यील्ड स्टॉक का काफ़ी बढ़िया दो परसेंट के आसपास, और अभी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करा, चौदह सौ अस्सी रुपये के आसपास का हाई लगाया इसने, ठीक है। दोस्तों आर ओ सी और आर ओ देखिए कितना बेहतरीन है स्टॉक का, साथ में पाँच रुपये का फेस वैल्यू, इसका मतलब आपको एक अच्छा खासा डिविडेंड मिलता होगा इस कंपनी से, ठीक है। आपको कंपनी के बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है, काफ़ी बेहतरीन कंपनी है इंडिया की, ठीक है। आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी है और आ, लीड करती है टीसीएस के बाद, राइट। अगर आप बात करते हैं दोस्तों कंपनी के बारे में और जानने का प्रयास करते हैं कि कंपनी में अच्छा क्या बुरा क्या है, तो सब देख सकते हो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, काफ़ी अच्छा डिविडेंड आपको दे रही है और लास्ट तीन सालों से एक अच्छा आर ओ ई दे रही है, लास्ट तीन सालों से, जो एक अच्छी बात है। एंड दोस्तों बात करते हैं कंपनी अपने बुक से काफ़ी महंगे में ट्रेड कर रही है, ये कोई इस, ये कोई नेगेटिव बात नहीं है दोस्तों।
एंड दोस्तों साथ में प्रमोटर्स होल्डिंग थोड़ी लो है, बस एक यही क्वेश्चन है, प्रमोटर की होल्डिंग लो है। लेकिन दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग लो है तो इसका मतलब ये नहीं स्टॉक बेकार है, क्योंकि दोस्तों जो होल्डिंग है वो एफआईआई और डीआईआई के पास है मोस्टली, और साथ में हमारे जो पब्लिक, पब्लिक की होल्डिंग बहुत कम है। अगर आप पब्लिक सेक्शन में क्लिक भी करोगे तो उसमें रिटेल की जो होल्डिंग है ना मात्र रिटेल की होल्डिंग है, बाकी जो रिटेल होल्डिंग है अदर्स में वो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग है, मतलब बड़े बड़े लोगों की होल्डिंग है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। एंड दोस्तों अगर बात करते हैं क्वार्टर रिजल्ट्स की, आप देख सकते हो इसके मार्च दो हज़ार इक्कीस में जो अभी आउट हुए रिजल्ट, तो कंपनी की सेल्स छब्बीस हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ के आसपास की देखने को मिली है। मतलब दिसंबर की सेल्स को इसने ग्रोथ में आ, इसको आगे लेके गई है, मतलब उसको आ, आप बोल सकते हो अच्छी खासी डिसेंट इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। अगर बात करता हूँ उसके लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, दोस्तों आप देख सकते हो लास्ट ईयर कंपनी की जो सेल्स थी तेईस हज़ार दो सौ सड़सठ, मतलब दोनों तरफ से कंपनी एक अच्छी खासी ग्रोथ नज़र आ रही है इस बार के प्रॉफिट्स में। अगर बात करें नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के इस बार के जो प्रॉफिट है पाँच हज़ार छिहत्तर करोड़ के आसपास के देखने को मिल रहे हैं। एंड दिसंबर में वो जो प्रॉफिट है पाँच हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ के आसपास है। मतलब इस बार के जो लास्ट ईयर के कंपैरिजन है, आई मीन लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में जो प्रॉफिट है थोड़े डिक्लाइन हुए हैं। लेकिन अगर बात करता हूँ इसके लास्ट ईयर के कंपैरिजन में सेम सेम क्वार्टर में दोस्तों आप देख सकते हो four three two one crore के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिला। मतलब इस बार के जो प्रॉफिट है उसमें एक अच्छी खासी उछाल और जंप देखने को हमें मिल ली है, ठीक है। अगर बात करता हूँ हर साल कंपनी की कैसी परफॉर्मेंस है, दोस्तों देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स है लगातार बढ़ रही है और मार्च एफ आई ट्वेंटी वन में कंपनी की जो सेल्स है एक लाख से भी ऊपर हो चुकी है, ठीक है। और एफ आई ट्वेंटी में जो कंपनी की सेल्स थी नब्बे हज़ार करोड़ से भी ऊपर की देखने को हमें मिली थी। अगर बात करता हूँ कंपनी के नेट प्रॉफिट की, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के net profit F I twenty one में उन्नीस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है और एफ आई ट्वेंटी में कंपनी को सोलह हज़ार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था और उससे पहले एफ आई नाइनटीन में पंद्रह हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास का कंपनी को प्रॉफिट देखने को मिला था। मतलब कंपनी के जो तीन साल की ग्रोथ है हमें ये दिखा रही है कि भैया कंपनी धीरे धीरे करके ऊपर चढ़ रही है। इसका मतलब हम स्टॉक में डेफिनेटली इन्वेस्ट करके होल्ड कर सकते हैं। बैलेंस शीट की बात करता हूँ तो देख सकते हो रिजर्व कंपनी के पास भर भर के सेवेंटी फोर थाउजेंड करोड़ के आसपास के रिजर्व है। और साथ में दोस्तों आप देखोगे कंपनी ने हाल फिलहाल के दिनों में थोड़ा अपना इंटरेस्ट गेन किया है, मतलब इन्होंने इंटरेस्ट गेन किया मतलब लोन लिया है, ठीक है। पहले जीरो रुपये लोन वाली कंपनी थी, लेकिन दोस्तों इस बार इसने थोड़ा लोन लिया है। साथ में कंपनी के पास जो इन्वेस्टमेंट है वो चौदह हज़ार करोड़ के आसपास की इन्वेस्टमेंट है। तो कंपनी की जो बैलेंस शीट है एकदम क्लीन है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर बात करना दोस्तों कंपनी के पास कितना कैश फ्लो है, दोस्तों देख सकते हो कंपनी के पास छः हज़ार छः सौ छः हज़ार पैंसठ करोड़ के आसपास का कैश इन हैंड पड़ा हुआ है। बात करता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न, दोस्तों आप देख सकते हो तेरह परसेंट के आसपास मालिकों का पैसा प्रमोटर्स की होल्डिंग है, साथ में आपकी एफ I I की होल्डिंग थर्टी टू परसेंट के आसपास है और हमारे डी I I का भरोसा भी है तेईस परसेंट के आसपास, साथ में पब्लिक का भरोसा है तीस परसेंट के आसपास। दोस्तों मैं जैसे मैंने आपको शुरू में बताया, अगर आप इसमें क्लिक करोगे पब्लिक में तो मोस्टली जो उसमें होल्डिंग निकल के आती है वो किसी बड़े प्लेयर्स की निकल के आती है, ना कि किसी एक रिटेल लोगों की। तो रिटेल की जो होल्डिंग इसमें नाम मात्र है, बाकी जो होल्डिंग्स है वो बड़े प्लेयर्स की है, ठीक है। अगर बात करता हूँ दोस्तों कि हाल फिलहाल के दिनों में स्टॉक में कैसा कामकाज हुआ, मतलब आज की डेट में उन्नीस मई को वीडियो बना रहा हूँ तो आप देख सकते हो अभी प्राइस चला तेरह सौ चौंतीस रुपये के आसपास, ठीक है। आज छो, छोटा मोटा डाउन स्टॉक में देखने को मिला है क्योंकि आज निफ्टी भी डाउन थी। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट आज स्टॉक में चौंतीस लाख क्वान्टिटी ट्रेड की गई, चौंतीस लाख, उसमें से जो क्वान्टिटी लोग घर लेके गए पंद्रह लाख क्वान्टिटी लोग घर लेके गए, ठीक है। Almost forty four percent forty three percent के आसपास का रेशियो निकल के आता है। एक काफ़ी बढ़िया नंबर होता है दोस्तों फोर्टी फोर परसेंट, वो भी एक लार्ज कैप स्टॉक के लिए जो चौदह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा हो। आप दोस्तों बात करते हैं स्टॉक के लेटेस्ट टारगेट के लिए। ये तो ये ये है आईसीआईसीआई सिक्योरिटी की तरफ से टारगेट। अभी आपको अपने टारगेट बताऊंगा, इनके हिसाब से बाय करना इन्फोसिस को टारगेट रहेंगे सोलह सौ रुपये। और दोस्तों इन्होंने अपने आर्टिकल में यही बताया कि भैया इसके प्रॉफिट अच्छे आए, बस इन्होंने यही बताया, इसी का जिक्र किया है, ठीक है। इसके बेसिस में इन्होंने इसके जो टारगेट दिए सोलह सौ रुपये दिए हैं। तो दोस्तों डेफिनेटली आप बोल सकते हो यहाँ से भी स्टॉक्स में ऑलमोस्ट अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आराम से पंद्रह से बीस परसेंट की जंप आराम से आपको देखने को मिल सकती है। अगर आप ऐसा स्टॉक ढूंढ रहे हो जिसमें आपका रिस्क कम हो, मतलब आप लॉस ज़्यादा नहीं लेना चाहते और आप चाहते हो कि भैया मैं आराम से बैठे रहूँ, आराम से पैसा मेरा धीरे धीरे करके बढ़े, तो भाई ये स्टॉक हो सकता है आराम से पंद्रह से बीस परसेंट का प्रॉफिट आपको कुछ ही महीनों के अंदर देखने को मिल सकता है। चाहो तो आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो, लेकिन मेरा तो मानना तो सही है कि शॉर्ट टर्म पैसा बन जाए तो लॉन्ग टर्म के तो बात की बात है। आप दो पोर्टफोलियो बनाइए, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, मतलब शॉर्ट टर्म मतलब उसमें ट्रेडिंग करके स्विंग ट्रेडिंग करके पैसा कमाओ, और लॉन्ग टर्म आप उसको लॉन्ग टर्म में लॉन्ग टर्म होल्ड करके कमाओ, ठीक है। तो दो दो आपको पोर्टफोलियो होना चाहिए मेरे हिसाब से। अब बात करें दोस्तों कंपनी के चार्ट पैटर्न की, ठीक है। आप दोस्तों आप देख सकते हो ये मैंने इन्फी का चार्ट खोला हुआ है एंड आप क्लियरली देख सकते हो दोस्तों स्टॉक एक अच्छे खासे अप ट्रेंड में है, ठीक है। ये हाइज मिलाओ ये लोज मिलाओ, हमें बहुत क्लियर दिख रहा होगा कि ये स्टॉक लगातार सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। एंड दोस्तों मुझे लगता है पर्सनली आप स्टॉक को यहाँ कहीं भी स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। अगर बात करते हो दोस्तों स्टॉप लॉस की, तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो बारह सौ तीस रुपये के आसपास। बारह सौ तीस रुपये के आसपास का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो स्टॉप स्टॉक में, एंड आप वेट कर सकते हो एटलीस्ट ये जो आपको रजिस्टेंस दिख रहा है कि आराम से पंद्रह सौ के ऊपर के टारगेट आपको दिखा देगा। अगर ये पंद्रह सौ के ऊपर ही क्लोज कर देगा डेली कैंडल में तो डेफिनेटली आपको जो टारगेट है सोलह सौ के आपको अठारह सौ रुपये के टारगेट भी ये स्टॉक दिखा देगा। लेकिन दोस्तों मेरा मानना है आप स्टॉक को तेरह सौ चालीस रुपये के आसपास बाय करो और आपका स्टॉप लॉस है बारह सौ तीस रुपये के आसपास, मतलब ऑलमोस्ट निकल के आता है एक सौ दस रुपये। तो हमारा जो टारगेट रहेगा कम से कम सोलह सौ पचास रुपये का टारगेट स्टॉक में रहेगा बस, मतलब एक रुपये का रिस्क रिस्क है तो दो रुपये का रिवॉर्ड हम लेके जा रहे हैं, ठीक। तो सोलह सौ पचास रुपये के टारगेट के स्टॉक में इंतजार कर सकती हो, ठीक है भाई। अगर बात करता हूँ आर एस आई की, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का आर एस आई हमें बहुत क्लियर कह रहा है कि भाई हम स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ देखिए यहाँ पर इसको सेल करना था एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए अभी आर एस आई चल रहा है आपका फोर्टी सेवन के आसपास, इसका मतलब हम स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हैं, जो हमें क्लियर इंडिकेशन दे रहा है कि हाँ भाई ये एक बाय जोन में है, हम डेफिनेटली स्टॉक को पैसा लगा के होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों डेफिनेटली आप स्टॉक में पैसा लगा सकते हो, ये मेरा भी मानना है, ठीक है। तो ये था भाई आपका infy share के बारे में एक छोटी सी एनालिसिस, जिसमें मैंने आपको बताया कि आपको कब स्टॉक में बाय करना, स्टॉप लॉस क्या टारगेट क्या है। और ये मुझे लगता है पर्सनली ये जो आपको टारगेट है विद इन टू मंथ के अंदर और थ्री मंथ के अंदर दिखने को मिल सकते हैं। तो भाई डेफिनेटली आप पैसा लगा के स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर कोई नीचे कमेंट करना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, कोई सुझाव है इसी कंपनी के बारे में, अगर आपने ऑलरेडी होल्ड करा हुआ है या आपका क्या विचार है, नीचे आप कमेंट करके बता सकते हो। तो वीडियो को समाप्त करता हूँ, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है।